Hello friends, welcome to my channel that is easy learning. तो आज के वीडियो में मैं आपको UPPCL TG2 के computer का प्रैक्टिस सेट थ्री प्रोवाइड कर रही हूँ। इसके पहले मैंने आपको दो प्रैक्टिस सेट प्रोवाइड किए हैं जिसमें आपको 25 25 क्वेश्चंस का सेट मिलेगा। अगर आपने वो वीडियोस नहीं देखे हैं तो उसका लिंक आपको वीडियो है इसके डिस्क्रिप्शन में मिलेगा, एक PLAYLIST का लिंक, और वो PLAYLIST में आपको जितने भी मैं वीडियोस ऐड करती जा रही हूँ UPPCL TG2 के 2020 के लिए, उस PLAYLIST में आपको सारे वीडियोस का लिंक मिल जाएगा आज का भी। तो आज का वीडियो जिसमें आपको 25 क्वेश्चंस मिलेंगे, स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। फर्स्ट क्वेश्चन है, लिब्रे ऑफिस में एडिट का ऑप्शन कहाँ होता है? लिब्रे ऑफिस में एडिट का ऑप्शन कहाँ होता है? स्टेटस बार में, title bar, standard bar, none of the above. तो इसका आंसर है स्टैंडर्ड बार में होता है लिब्रे ऑफिस में एडिट का ऑप्शन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न को क्रम में लगाइए, title bar, status bar, standard bar. देखिए आपको यहाँ पर तीन ऑप्शंस दिए हुए हैं, मतलब सॉरी फोर ऑप्शंस दिए हुए हैं, जिसमें इन्हीं तीनों को एक अलग-अलग ऑर्डर में लगाया गया है। पहले स्टेटस बार है, टाइटल बार, फिर स्टैंडर्ड बार, फिर नेक्स्ट में स्टैंडर्ड बार है, स्टेटस बार है, फिर टाइटल बार है, फिर नेक्स्ट में टाइटल, स्टेटस, स्टैंडर्ड और लास्ट में टाइटल, स्टैंडर्ड, स्टेटस। तो देखिए ये तीन बार होते हैं आपके लिब्रे ऑफिस में, अलग-अलग जगह होती है, कोई ऊपर होता है, कोई नीचे होता है, कोई किसी की प्लेस कहीं होती है। तो आपको तीनों की प्लेस के अकॉर्डिंग तीनों को लगाना है। तो इसमें जो सही ऑर्डर होगा वो होगा आपका टाइटल बार जो सबसे ऊपर होता है, उसके बाद होता है स्टैंडर्ड बार और लास्ट में होता है आपका स्टेटस बार। चलिए नेक्स्ट है, लिब्रे ऑफिस कैल्क में कट करने की शॉर्टकट की क्या होती है? Shift plus X, control plus X, control plus alt plus X, control plus zero. तो इसका सही आंसर होगा कंट्रोल प्लस एक्स होती है लिब्रे ऑफिस कैल्क में कट करने की शॉर्टकट की। या फिर आप कह सकते हैं कि माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस में या लिब्रे ऑफिस के और भी कहीं भी हर जगह कट करने की शॉर्टकट की कंट्रोल प्लस एक्स ही होती है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्प्रेडशीट में सेल की मैक्सिमम हाइट कितनी होती है? पाँच, चार, तीन, एक। तो इसका सही आंसर है फाइव। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इंटरनेटवर्किंग के लिए किस प्रोटोकॉल का उपयोग किया जाता है? S T T P, P P P, T C P I P, S M T P. तो इसका सही आंसर होगा T C P I P, transfer control protocol, internet protocol, इसका प्रयोग किया जाता है इंटरनेटवर्किंग में। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, लिब्रे ऑफिस में कितनी भाषाएं समर्पित होती हैं? सेवेंटी, सेवेंटी फाइव, एट्टी, फोर्टी। तो इसका सही आंसर होगा फोर्टी, चालीस भाषाएं होती हैं लिब्रे ऑफिस में। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, वर्तमान में आप एक लिब्रे ऑफिस कैल्क स्प्रेडशीट में जी सेवन सेल है उस पर आप हैं। कीबोर्ड की होम की कुंजी या होम की दबाने के बाद आप निम्न में से किस में शिफ्ट हो जाएंगे, किस सेल में आ जाएंगे। अभी आप लिब्रे ऑफिस कैल्क में जी सेवन सेल पर हैं। अगर आपने कीबोर्ड से होम की की प्रेस की तो आप किस सेल में पहुंच जाएंगे, उसके ऑप्शन दिए हुए हैं A one, A seven, F seven, G one. तो इसका सही आंसर होगा ए वन। ए वन पूरी सीट का फर्स्ट सेल होता है। होम की दबाने पर आप फर्स्ट सेल पे पहुंच जाते हो। क्वेश्चन नेक्स्ट है आपका, शनिवार को एन ई एफ टी की टाइमिंग क्या होती है? सात से बारह, आठ से बारह, ट्वेंटी फोर क्रॉस सेवन, इनमें से कोई नहीं। तो इसका आंसर होगा ट्वेंटी फोर क्रॉस सेवन, मतलब चौबीसों घंटे एन ई एफ टी की टाइमिंग ऑन रहती है शनिवार को। नेक्स्ट है, पहला आधार बेस्ड माइक्रो एटीएम किसने बनाया? S B I, I C I C I, B O I, D C B. तो इसका सही आंसर होगा डी सी बी बैंक ने बनाया था पहला आधार बेस्ड माइक्रो एटीएम। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, कैल्क में A one plus A two को जोड़ने के लिए शॉर्टकट की क्या होगी? कैपिटल में A one plus A two, add A one plus A two, max A one plus A two, none. तो इसका सही आंसर होगा is equal to capital A one plus A two. ये ए वन और ए टू सेल का जो डेटा है उसको जोड़ने की शॉर्टकट की आप यही प्रेस करेंगे तो आपका डेटा ऐड हो जाएगा। नेक्स्ट है, डिजी लॉकर में अधिकतम कितने साइज का डॉक्यूमेंट अपलोड कर सकते हैं? बीस एम बी, दस एम बी, पंद्रह एम बी, पच्चीस एम बी। तो इसका सही आंसर होगा दस एम बी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, बाईं लेफ्ट और लिखे शब्द को मिटाने के लिए किस की का उपयोग किया जाता है? बाईं ओर लिखे शब्द को मिटाने के लिए किस की का उपयोग करते हैं? Delete, backspace, delete and backspace या डेल। तो इसका सही आंसर है बैकस्पेस का यूज़ करते हैं आप जहाँ पर आपका कर्सर है उसके बाईं ओर के शब्द को मिटाने के लिए। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, डिजी लॉकर डिजी लॉकर में हम क्या सेव करा सकते हैं? कितना मतलब डेटा, कितनी मेमोरी तक का डेटा हम सेव करा सकते हैं? तीस एम बी, पच्चीस एम बी, दस एम बी, बारह एम बी। तो इसका सही आंसर होगा दस एम बी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यू पी आई का यूज़ एक दिन में कितने घंटे कर सकते हैं? बारह, तेईस, चौबीस, ग्यारह। तो इसका सही आंसर होगा चौबीस घंटे यूपीआई का यूज़ एक दिन में कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आईएफसी कोड कितने कैरेक्टर्स का होता है? आईएफएससी कोड कितने कैरेक्टर्स का होता है? पंद्रह, सात, ग्यारह, बारह। तो इसका सही आंसर है ग्यारह कैरेक्टर्स का होता है आईएफएससी कोड। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, सौ और दो सौ के नोट में से किस नोट का साइज अधिक बड़ा होता है? सौ और दो सौ के नोट में से किस नोट का साइज अधिक बड़ा होता है? सौ, दो सौ इक्वल होता है या फिर नन ऑफ these. तो इसका आंसर होगा दो सौ साइज अधिक बड़ा होता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, V L S I generation में हुआ था। First generation, third generation, fourth generation, fifth generation. तो इसका सही आंसर है फिफ्थ जनरेशन में हुआ था वी एल एस I का प्रयोग।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, लाइनक्स में फ़ाइल क्रिएट करने की कमांड क्या होती है? लाइनक्स में फ़ाइल क्रिएट करने की कमांड क्या होती है? C D, cat, M D, M K D I R. तो इसका सही आंसर है कैट। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आधार में कितने डिजिट होते हैं? पंद्रह, दस, बारह, सोलह। आधार में कितने डिजिट होते हैं? पंद्रह, दस, बारह, सोलह। सही आंसर है इसका बारह। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, डिजी लॉकर पर कौन सी फाइल अपलोड नहीं कर सकते हैं? Dot M P four, dot P D F, dot J P E G, dot P N G. तो इसका सही आंसर होगा डॉट एम पी फोर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, sending money on U P I is called. U P I के थ्रू मनी भेजने को हम क्या कहते हैं? पुश, पुल, रिसीव, ट्रांसफ़र। तो इसका सही आंसर होगा पुश करना बोलते हैं सेंडिंग मनी ऑन यूपीआई इस प्रोसेस को। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रेजेंटेशन से बाहर निकलने की शॉर्टकट की क्या होती है? पावर पॉइंट प्रेजेंटेशन की बात करें, उससे आप बाहर निकलने के लिए कौन सी शॉर्टकट की का प्रयोग करते हो? एस्केप, डेल, अल्ट, नन। तो इसका सही आंसर होगा एस्केप। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विंडोज़ टेन में कौन सा इनबिल्ट ब्राउज़र है? क्रोम, फायरफॉक्स, एज, ओपेरा। तो इसका सही आंसर है एज। ये विंडोज़ टेन में इनबिल्ट ब्राउज़र है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक लैन को दूसरी लैन के साथ जोड़ा जाता है, किसके थ्रू जोड़ते हैं? मॉडेम, हब, ब्रिज, राउटर। तो इसका सही आंसर होगा ब्रिज के थ्रू हम जोड़ते हैं एक लैन को दूसरी लैन से। तो ये आपके इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस थे, ऐसे ही वीडियोस मैं लाती रहूँगी। आप वीडियोस देखते रहिए और कमेंट करिए जो भी आपकी क्वेरी है। Thanks for watching my video.